Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएंगे
चठेल की सब्ज़ी और इसकी सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है और साथ में टेस्टी भी बहुत लगती है। और अभी इसका सीज़न भी चल रहा है तो इसको बनाना तो बनता है। तो यहाँ मैंने 500 ग्राम चठेल लिया। हमारे यहाँ इसको चठेल ही बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। कई जगह इसे कंकोड़ा, कंटोला अलग अलग नामों से जानते हैं या फिर जंगली करेला भी बोलते हैं इसको। तो आपके यहाँ पर इसको क्या बोलते हैं कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। और इसको हमें अच्छे से धो लेना है क्योंकि इसमें काफ़ी सारा मिट्टी होता है ऊपर में लगा हुआ। तो आपको इसको अच्छे से धो लेना है और इसके बाद हम इसको जो डंठल है वो काट करके हटा देंगे। और जहाँ से मुझे थोड़ा सा ख़राब दिख रहा है, जैसे दाग से पड़ रहे हैं ना, वहाँ से हम थोड़ा सा इसको क्लीन कर लेंगे। तो इसी तरह से यहाँ पर सारे चठेल को यहाँ पर क्लीन कर लेने कर लेना है। देखिए पहले हम डंठल हटाएंगे और फिर किसी किसी में देख सकते हैं कहीं कहीं पर दाग लगा हुआ है, जैसे दाग पड़ा हुआ है, तो वहाँ से हमें इसको अच्छे से छील करके क्लीन कर लेना है। और इसकी सब्ज़ी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। अगर आप अच्छे से बनाते हैं ना, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे ना, बहुत ही बढ़िया बनती है और बहुत ही स्वादिष्ट होती है इसकी सब्ज़ी। और वैसे करेला की तरह करवा नहीं होता है, लेकिन कई जगह इसको जंगली करेला भी बोलते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने सबको क्लीन कर लिया और वापस से मैंने एक बार इसको और धो लिया है। अब इसको हम इस तरह से लंबे शेप में कट कर लेंगे। आप चाहे तो ऊपर वाला छिलका छील भी सकते हैं, जैसे कि करेले को हम छीलते हैं ना, ऊपर का जो एक कांटा सा दिख रहा है ना, उसको आप छील करके हटा भी सकते हैं। मैंने यहाँ पर नहीं छीला है। और यहाँ हम सारा काट लेंगे। तो यहाँ देखिए सारा कट चुका है, यहाँ पर काट लिया मैंने। और अब इसको हम पानी में से धो करके निकाल लेंगे, अलग प्लेट में रख लेंगे। तो यहाँ देखिए अच्छे से इसको मैंने धो करके प्लेट में रख लिया है। और अब हम इसके लिए लेंगे यहाँ पर लगभग पाँच से छः मीडियम साइज़ का आलू लिया है मैंने यहाँ पर। इसको भी मैंने उसी शेप में काटा है, सेम तरह सेम तरह से दोनों चीज़ों को लंबे शेप में। आलू को मैंने काट करके पानी में रख दिया ताकि काला ना पड़े। ये मैंने तीन मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, इसको मैंने बारीक काट लिया है। और यहाँ दो टमाटर है, आधा इंच अदरक है, दस से बारह लहसुन की कलियाँ, पाँच से छः हरी मिर्च और दो टमाटर है। तो लहसुन, हरी मिर्च और अदरक को मैंने अलग पीस लिया है और टमाटर को मैंने अलग पीस लिया है। तो यहाँ टमाटर और लहसुन, हरी मिर्च, अदरक का भी पेस्ट तैयार है। तो इन दोनों को मैंने पीस लिया है और प्याज को मैंने बारीक काट लिया। प्याज को हम पीस करके यहाँ पर नहीं डाल रहे हैं।
तो यहाँ सारा चीज़ तैयार हो चुका है और चलते हैं यहाँ पर हम गैस की तरफ। यहाँ मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है और तेल अच्छा गर्म हो चुका है। तो इसको सब्जी को हम डीप फ्राई करेंगे। तो तेल काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है और गर्म तेल में ना थोड़ा करके ही डालिएगा, पहले थोड़ा सा डालिएगा सब्जी, क्योंकि काफ़ी गर्म होता है ना, तेल के छींटे आने का डर रहता है। तो यहाँ मैंने इसमें सारा डाल दिया है। अब इसको हम अच्छा गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे, लेकिन हम इसको हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। तो आपको इसको हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है। और देख सकते हैं हल्का सा कलर तो आ चुका है, लेकिन अच्छा गोल्डन होने तक इसको हमें फ्राई करना है। आप चाहे तो इसको हल्के से तेल में, मतलब कम तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, जैसे सेलो फ्राई। तो यहाँ देखिए काफ़ी अच्छा गोल्डन हो चुका है। इसको हम निकाल लेते हैं तेल में से। और इसी तेल में यहाँ पर हम आलू भी फ्राई कर लेंगे। तो आलू को भी हम सेम तरीके से डालेंगे, एक ही बार सारा नहीं डाल देंगे हम तेल में, नहीं तो तेल के छींटे आ सकते हैं आपके ऊपर। थोड़ा सा मैंने डाला पहले, उसके बाद यहाँ पर सारा आलू डाल दिया है। आलू को भी हम अच्छा गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे हाई फ्लेम पे ही। तो मैंने यहाँ पर ना गैस के फ्लेम को पूरा फुल पे रखा है। और यहाँ पर देखिए आलू भी फ्राई हो चुका है और काफ़ी अच्छा गोल्डन कलर आलू में भी आ गया है। इसको भी हम तेल में से यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो आलू और चठेल दोनों ही चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुका है। और यहाँ मैंने दूसरी कढ़ाई ली है और इसमें हम एक चम्मच तेल डालेंगे। मैं यहाँ पर इसको रिफाइंड ऑयल में बना रही हूँ, आप कोई भी तेल में इसको खाने वाले तेल में बना सकते हैं। तेल गर्म हो चुका है, मैंने यहाँ पर आधा चम्मच जीरा डाल दिया है। गैस के फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे, जीरा को हम चटकने देंगे, मतलब हल्का सा ब्राउन होने देंगे। इसके बाद यहाँ पर प्याज डाल देंगे और प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है, मतलब अच्छे से पका लेना है प्याज को। और यहाँ देखिए प्याज काफ़ी अच्छे तरीके से भुन चुका है, अच्छा गोल्डन हो गया है। अब यहाँ पर हम डालेंगे लहसुन और अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। दो मिनट इसको भून लेंगे प्याज के साथ। और इसके साथ ही यहाँ पर हम डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। तो यहाँ देखिए मैंने लहसुन और हरी मिर्च अदरक का पेस्ट को भून लिया है दो मिनट तक। और यहाँ डाल देंगे हम टमाटर का पेस्ट और दो से तीन मिनट हम इसको भी भूनेंगे, क्योंकि कच्चा है ना तो इसको भूनना थोड़ा सा ज़रूरी है।
मिला देंगे हम इसको भी और इसको भी हम थोड़ा सा भून लेंगे यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे नमक और सूखे मसाले। तो अब यहाँ पर हम डाल देते हैं स्वाद के अनुसार नमक। और इसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, धनिया पाउडर दो छोटी चम्मच और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पर मैंने हरी मिर्च भी डाला है तो इसलिए मैंने लाल मिर्च कम डाला है। आप तीखा अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना तीखा आपको पसंद हो। सारे मसाले को यहाँ पर मैंने मिक्स कर दिया है और यहाँ पर मैंने पानी ऐड नहीं किया है। अब यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी चीज़ डालना है। यहाँ मैंने 200 ग्राम दूध लिया है और ये फुल क्रीम दूध है। तो यहाँ हम डाल देंगे सारा दूध और लो फ्लेम पे इसको दूध के साथ हम मसाले को पकने देंगे। दूध से काफ़ी अच्छा फ्लेवर, काफ़ी अच्छा टेक्सचर और काफ़ी बढ़िया टेस्ट आता है। अगर आप दूध नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पर आप 50 ग्राम क्रीम डाल दीजिए, तो क्रीम से भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। दोनों में से आप कुछ भी डाल सकते हैं। और यहाँ देखिए दूध के साथ मैंने इसको चार पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे पकने दिया है और अब इसका टेक्सचर देखिए ग्रेवी का कितना मस्त आया है और कलर भी काफ़ी अच्छा आ गया है, देख सकते हैं आप। और ग्रेवी काफ़ी अच्छा स्मूथ हो गया है जो मसाला है। तो यहाँ पर देखिए मसाला काफ़ी अच्छे से भुन गया और काफ़ी अच्छे से हमने मसाला यहाँ पर तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे फ्राई किया हुआ सब्जी, मिला देंगे हम और वापस से हम गैस के फ्लेम को मीडियम पे कर लेंगे। सब्जी के साथ इसको दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। और यहाँ देखिए ये तेल छोड़ने लगा है। दो तीन मिनट मैंने इसको सब्जी के साथ पका लिया है। इससे क्या होता है ना, सब्जी के अंदर भी अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है इसको मसाले के साथ थोड़ा सा पका लेने से। तो यहाँ पर सब्जी भी काफ़ी अच्छे से भुन गया। अब यहाँ पर हम पानी डाल देंगे ग्रेवी के लिए। आप चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं रोटी के साथ, क्योंकि सब्जी ऑलरेडी कुक है। तो हम यहाँ पर इसको बना रहे हैं चावल के साथ, तो हम यहाँ पर ग्रेवी के लिए थोड़ा सा पानी डालेंगे। लगभग एक से डेढ़ गिलास यहाँ पर पानी डालेंगे हम। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है, पहले मैंने मिक्सर जार को धोकर डाल दिया है और थोड़ा सा पानी यहाँ पर मैंने और डाला है। मिला देंगे हम अच्छे से और गैस के फ्लेम को लो करके इसको हम ढक करके सात से आठ मिनट के लिए पकने देंगे लो फ्लेम पे।
और यहाँ पर देखिए सात आठ मिनट हो चुका है इसको पकाते हुए। लास्ट में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी, मिला देंगे और दस मिनट ठंडा होने के बाद इसको हम सर्व करेंगे। यहाँ पर सब्ज़ी तैयार हो चुका है और हम इसको थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं, एकदम से गरम-गरम हम इसको सर्व नहीं करेंगे। तो यहाँ पर दस मिनट हो चुका है और यहाँ देखिए अभी भी ये मतलब अच्छे से ठंडा नहीं हुआ। जब पूरी तरह से ठंडा हो जाता है ना तो इसका ग्रेवी ना काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है, लेकिन पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो यहाँ पर सुपर टेस्टी चठेल और आलू की सब्ज़ी तैयार है। इसको आप रोटी, चावल या पराठा के साथ खाइए, बहुत ही मज़ेदार लगता है। और इस सब्ज़ी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।